नमस्कार, मैं Bhasha और आप देख रहे हैं padtal duniya bhar ki। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, padtal duniya bhar ki। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। दुनिया भर में तख्ता पलट और खुलासों का दौर है, खास तौर से ऐसे खुलासे जो हमारे और आपके जीवन को, उनकी निजता को दूसरे ढंग से प्रभावित करते हैं। किस तरह से नफरत का माहौल बनाया जाता है, इसके बारे में बहुत अहम चीजें हमारे सामने रख रहे हैं। ऐसा खुलासा फेसबुक को लेकर हुआ है, उस पर हम बात करने जा रहे हैं Prabir Purkayastha से। प्रबीर, आप बताएं कि फेसबुक को लेकर जिस तरह से जो व्हिसल ब्लोअर हैं वो सामने आई, उन्होंने बहुत से अहम खुलासे किए। उसके बाद हमें यह भी दिखाई दे रहा है कि बहुत सी तब्दीली भी फेसबुक अपने ढांचे में कर रहा है, अपने चेहरे में कर रहा है। सबसे पहले बहुत सीधा सवाल जो व्हिसल ब्लोअर ने सामने रखा है, वह आप कैसे देखते हैं? क्या उससे जो दुनिया भर में जिस तरह से जो प्रचार प्रसार नफरत का है, जिस तरह से उन्होंने बताया कि तमाम देशों में अलग ढंग से खबरों का, कुछ खबरें बढ़ाई जा रही थी, कुछ खबरें घटाई जा रही थी, ये सारा खुलासा हमारे और आपके और दुनिया के नागरिकों के लिए क्या मायने रखता है?
देखिए, पहली बात तो ये है कि फेसबुक का जो आप कहते हैं एक नफ़रत पैदा करने की एक अहम भूमिका रहा है बहुत देशों में, ये पहले खुलासे तो हो चुके हैं। सिर्फ ये यहाँ नहीं, Myanmar में आपको मालूम होगा, याद होगा कि यूनाइटेड नेशंस की इसमें इंक्वायरी में ये कहा है कि फेसबुक का एक बहुत अहम भूमिका रहा rohingiya के जेनोसाइड के को लेकर। तो ये तो पहले से चर्चा में है, पहले खुलासे भी हुए हैं, हमारे देश को लेकर भी खुलासे हुए हैं, जिस तरह से कॉम्युनल हेट स्पीचेस आ रहे थे और उसको फेसबुक पे प्रचार यंत्र के सहारे फैलाया जा रहा था। तो ये खुलासे जो हैं और अब की खुलासा जो फ्रांसिस हॉजन ने की है, उस पर फ़र्क क्या है? तो मैं इस पर दो फ़र्क करना चाहूँगा। एक तो है कि डॉक्यूमेंट्स उसने पेश की है, और डॉक्यूमेंट जो पेश की है वो पहले एक छोटा सा अंश हमने देखा था, सोफी जैंग, उन्होंने भी ये डॉक्यूमेंट्स, कुछ डॉक्यूमेंट पेश की थी, जो कि वॉल स्ट्रीट जर्नल उस वक्त उस खुलासे में जिक्र किया था, उदाहरण भी दिया था, जिससे यहाँ पर ये क्योंकि फेसबुक में काम कर रही थी ये भी, और इसने बहुत जल्दी ये समझ लिया कि फेसबुक में अंदर से कोई बदलाव होने की संभावना नहीं है। इन्होंने करीब दस हज़ार डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करके इन चीज़ों के साथ निकली है कि देखिए ये सब सबूत है कि फेसबुक को मालूम है उसकी अंदरूनी प्रॉब्लम क्या है, पर इसके लिए कुछ कदम उठाने के लिए तैयार नहीं है। तो दोनों चीज़ें <clears throat> सबूत और फेसबुक का अंदरूनी जो रिस्पॉन्स रहा है, दोनों चीज़ों का खुलासा उसने की है। और फ्रांसिस हॉजन इसकी पेश उसने कांग्रेशनल कमेटी यूएस में की है, उन्होंने ब्रिटिश ब्रिटिश पार्लियामेंट के सामने पेश किया है।
ब्रिटेन में किया,
उन्होंने सिक्योरिटीज़ और एक्सचेंज कमीशन के वहाँ पर भी कंप्लेंट डाले हैं, वो आठ कंप्लेंट उन्होंने डाले हैं, उसमें डाला है।
जो आठ सितंबर को उन्होंने डाला अभी। जी,
तो ये सबूत के साथ फिर, और इस बार काफ़ी सबूत के साथ ये पेश किया है। दूसरी बात, और ये बड़ी अहम बात है इसमें, कि ये इरादे की बात नहीं है। ये नहीं कि फेसबुक चाहता है कि मैं हेट को प्रचार करूं, मैं इन इन सब चीज़ों को प्रचार करूं। ये इनकी एल्गोरिथम्स जो है, ये एल्गोरिथम करता है। क्यों? और ये
यहाँ मैं यहाँ मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि एल्गोरिथम क्या है? इसकी चर्चा इतनी है फेसबुक के संदर्भ में, क्योंकि फेसबुक का भी जवाब आया है, उसने भी जवाब दिया, उसने कहा कि नहीं हमारा एल्गोरिथम ऐसा नहीं है। तो ये क्या बला है दरअसल?
मैं इस पे थोड़ा सा बाद में बताऊंगा, पहले बताएं कि एल्गोरिथम क्या का असर क्या रहा है, इसके बाद बताता हूँ एल्गोरिथम होता क्या है। एल्गोरिथम के ज़रिए जो फेसबुक को चलाता है, आप और हमारे सामने खबर पेश करता है, वो पोस्ट पेश करता है जो जिस पे हमारी आंख ज़्यादा रहती है, जिसको एंगेजमेंट कहते हैं। तो एंगेजमेंट फेसबुक का मूल मंत्र है कि वो चाहता है कि जो भी फेसबुक में आए उस पर चिपके रहे, अटका रहे, क्योंकि तब उसको एडवर्टाइजमेंट दिखाया जा सकता है और एडवर्टाइजमेंट के आधार पे ही फेसबुक का इनकम होता है। उस फेसबुक में जो इनकम है उसका 98% वो एडवर्टाइजर से आता है। एडवर्टाइजर्स क्या चाहते? वो चाहते आंख, कि आप और हम उसको देखते रहे तो एडवर्टाइजमेंट से उसको दिखाने का मौका मिले। तो ये जो फेसबुक का कमर्शियल इंटरेस्ट है कि आप और हम उस पर चिपके रहे, तो एल्गोरिथम जो है वही काम करता है। आपको चिपकाने के लिए क्या है, आप एंगेजमेंट किसमें ज़्यादा देखते हैं वही चूज़ करके वो आपको दिखाता है। फेसबुक का दो मकसद है, एक है आपको चिपक चिपकाना, टेली अपने आपका फेस फेसबुक को देखें, एंगेज हो, और दूसरा है कि हमको और आपको बेचे एडवर्टाइजर्स के, तो दोहरा उसका मुद्दा है।
अपने स्क्रीन से लगातार हम देखें उसको, एंगेज हों उससे,
तो इसीलिए फ्रांसिस हॉजन की जो एक खुलासा है वो सोफी जैंग की भी पहले थी, पर फ्रांसिस हॉजन ने बड़े प्रांजल रूप से लोगों के सामने इसका व्याख्या किया है, बताया क्यों है, और बताया जब तक एल्गोरिथम्स की आपकी ठीक उसकी नहीं की जाएगी, तब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाला है।
जी। हम्म हम्म
तो इसको मत समझिए कि सिर्फ सेंसर बोर्ड फेसबुक के अंदर लगाया जाए और उससे चीज़ें निकालते रहे, उससे काम चलेगा, क्योंकि एक बेसिक उसको कहना जेन जीन्स में जेनेटिक बात यहाँ हो गई है। फेसबुक पे जीन्स में एंगेज बढ़ाना लोगों को बेचने के लिए ये मूल मुद्दा है, और इसका कोई प्रोटेक्शन जिसको कहते हैं कि एक इस इंटरमीडियरीज जिसे कहते हैं, फेसबुक इंटरमीडियरी है, कंटेंट तो नहीं बनाता, कंटेंट तो हमारा बनाते हैं, तो इंटरमीडियरीज का क्या प्रोटेक्शन होना चाहिए?
जी जी।
कहना है कि कंटेंट का प्रोटेक्शन हो सकता है क्योंकि दूसरे लोग कंटेंट बना रहे हैं, एल्गोरिथम्स का फेसबुक पे कोई प्रोटेक्शन नहीं मिलना चाहिए इस इंटरमीडियरी के दौरान। तो ये मुख्य मुख्य बातें अगर देखें हॉजन की ये रही, ये
तो हॉजन ये सामने लाई है। तो क्या आपको लगता है कि अभी ठीक इसी समय फेसबुक नया अवतार ले रहा है, उसने एक नई ब्रांडिंग के साथ मार्केट में आने की पूरी तैयारी की है, मेटावर्स करके हमारे सामने है, और जो पूरे आरोप लगे, मतलब अमेरिकी चुनाव से लेके Myanmar से लेकर भारत तक में भी सारे जो आरोप हैं जिसके प्रमाण भी हॉजन हमारे सामने रखती हैं, तो क्या ये जो नया अवतार लेने की कोशिश है इसका कनेक्ट वहाँ से है, आ, उसकी वजह से अपनी इमेज को दोबारा बिल्डअप करना चाहता है फेसबुक? वजह क्या लगती है ये जो लॉन्च हुआ है, जिसकी तैयारी शुरू है, सामने आ गया है, अब तो फेसबुक पे वो चल भी रहा है, तो ये मीम्स चल रही हैं उसकी, तो ये क्या इसका संबंध है?
मीम्स चल रहे हैं बहुत सारे।
क्योंकि ठीक उसी समय आया है जिस समय चारों तरफ से फेसबुक घिरा है, उसे जवाब भी देना पड़ रहा है, और हॉजन भी छोड़ नहीं रही हैं, वो कह रही हैं कि नहीं नफ़रत वाला पूरा मार्केट है।
देखिए
नफ़रत ही नहीं, बहुत गंभीर सवाल उन्होंने उठाए नौजवान को लेकर, कम उम्र की बच्चियों को लेकर उन्होंने सवाल उठाए हैं कि उनका किस तरह से एक दूसरे ढंग का एक मार्केट वो पैदा कर रहे हैं, उनको फीड कर रहे हैं।
देखिए दो चीज़ है इसमें। एक तो है कि फेसबुक का एक प्रॉब्लम जो कह सकते हैं वो हेट वगैरह वगैरह, उसकी तो काफ़ी खुलासा हुए हैं, हो रहा है, पर उसके साथ साथ और एक प्रॉब्लम प्रॉब्लम फेसबुक को बहुत तकलीफ दे रहा है, ये है कि जो यंग ऑडियंस जिसे कहते हैं वो फेसबुक पे आ नहीं रहा है। ये इसको कहते हैं कि बेबी बूमर जनरेशन जो 40 के ऊपर है वो फेसबुक में है, या उसके भी उम्र जो ज़्यादा जनरेशन है वो फेसबुक में है, बट 25, 20, 25 के नीचे लोग फेसबुक पे नहीं आ रहे हैं। बहुत सारे वजह है, उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ, पर उनका लगातार ये है कि इन बच्चों में, इन ऑडियंस सेगमेंट में फेसबुक के प्रति एक पूरी एक क्या कह सकते एक घृणा नफरत तो नहीं कहूँगा, कड़ा कड़वा शब्द, ज़्यादा कड़ा शब्द हो जाता है, पर दिलचस्पी नहीं है वहाँ जाने का।
नहीं, उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है अब, और उसका मतलब नहीं सोचते हैं।
हाँ, वो समझते हैं कि ये तो बेकार है, ये तो हमारे बाप दादा के आमल के हैं, वो वक्त के हैं, ये हमारे लिए नहीं है।
हम्म।
तो वो कुछ instagram में जा रहे थे, पर instagram से भी वो और कहीं जा रहे हैं, tiktok में जा रहे हैं, हमारे यहाँ नहीं क्योंकि tiktok हमने बैन कर दिया, वो दूसरे जगहों tiktok में जा रहे हैं।
जी।
तो ये देखते हुए फेसबुक का बहुत चिंता है, भविष्य के जनरेशन अगर नहीं आएगा तो हमारा लंबा अरसे, लंबे अरसे के लिए हमारी ये जायदाद नहीं रहेगी एडवर्टाइजमेंट की। एडवर्टाइजर्स यहाँ पर क्यों आएंगे अगर ये जनरेशन नहीं आती है? तो भोग जो कहेंगे उपभोक्ता है, कंज्यूमर्स है भविष्य के, तो यही है।
हाँ, सबसे ज़्यादा टेको सेवी भी यही है।
तो, तो इसको Metaverse के नाम पे जो वो कर रहे हैं, एक तो ब्रांड बिल्डिंग, रीब्रांडिंग जिसे कहते हैं, इसीलिए है कि कीचड़ काफ़ी उछाली गई उनके उनके हिसाब से, हमारे ऊपर बहुत कीचड़ उछाला जा रहा है और हमारे जो खुलासे वगैरह हुए हैं उससे हमारी छवि काफ़ी ख़राब हुई है। तो उसके लिए एक रीब्रांडिंग करें।
हम्म।
पर दूसरी रीब्रांडिंग की है, हम कैसे अपने आप को पेश कर सकते हैं, हम कुछ नया कूल चीज़ जो कहते हैं आज की तारीख पे हम कूल चीज़ कर रहे हैं, इसीलिए इस Metaverse की उन्होंने बात की, अब उसको रीब्रांड कर रहे हैं मेटा। देखिए, मेटा कहने में यह है कि हम फेसबुक, instagram के अलावा भी कुछ चीज़ें करेंगे। वो क्या है?
हम्म।
ज़करबर्ग के कहने के मुताबिक ये है कि हम एक अलग दुनिया दिखाएंगे, जो वर्चुअल यूनिवर्स दिखाएंगे, जिस पे आप जाएंगे, गेम खेलेंगे, वर्चुअल यूनिवर्स पे लोगों के साथ मिलेंगे और वहाँ आप खर्चा भी करेंगे। उनका लिब्रा करेंसी की कोशिश की थी, शायद वो लिब्रा करेंसी भी वहाँ इस्तेमाल करेंगे। तो एक Metaverse के नाम पे हम लोगों को फिर अट्रैक्ट करेंगे जो हमारे पास आ नहीं रहे हैं।
जी।
तो वर्चुअल रियलिटी के ज़रिए क्या हम कुछ एक नया मार्केट बना सकते, ये इसका कोशिश है। और आपने जो कहा,
क्योंकि इसको, हाँ, क्योंकि इसको लेके बहुत दिलचस्प कार्टून भी हैं जो हम चाहते हैं शेयर करना, और वो कार्टून अपने आप में अलग कहानी कह रहे हैं।
हाँ, इसमें एक मेटा के ऊपर एक सवाल ये है कि Metaverse ज़करबर्ग के मुताबिक एक नया दुनिया, वर्चुअल रियलिटी की दुनिया Metaverse है, जिस पे आप जाएंगे और भी कुछ कर सकते हैं। और लोगों ने कहा कि मेटा का और एक कनेक्शन है Metaverse के जगह पर मेटामॉर्फोसिस, जो काफ्का की किताब है।
मेटामॉर्फ मॉर्फोसिस।
तो आप एक जिसमें देखा है कॉकरोच बन गए एक रात में, तो उसका आपका दुनिया क्या, दुनिया आपको किस तरह से देखेंगे। तो मेटा का दोनों कॉनोटेशन हो सकते हैं, एक Metaverse जो आप कहना चाहते और मेटामॉर्फोसिस काफ्का के। तो एक काफ्का की दुनिया में क्या आप हमें ले जा रहे हैं, एक डिसफंक्शनल दुनिया में क्या आप हमें पेश करेंगे, तो ये एक सवाल ज़रूर है। मैं इतना ही बात कहना चाहूँगा, देखिए सवाल तो ये है अल्टीमेटली क्यों हम फेसबुक में आते हैं और क्यों हम फेसबुक पे टिकते हैं। तो ये अगर मुख्य चीज़ है जिसके आधार पे एडवर्टाइजर्स रेवेन्यू देता है फेसबुक को, इतना बड़ा रेवेन्यू उसको इसी से मिलता है, तो ये इस Metaverse पे हम क्या करेंगे?
जी।
आप और हमारी कोई दिलचस्पी है क्या? क्या बच्चों के, आज के बच्चों को ज़िंदगी में बहुत दिलचस्प बात है कि हम एक ऑल्टरनेट यूनिवर्स में चले जाएंगे जहाँ पर हमारी रोज़मर्रे का कोई इशू ही नहीं आएगा? तो ये मुझे लगता है एक बहुत ही गलत दिमाग है ज़करबर्ग की, क्योंकि दुनिया के लोगों से उनका तालमेल बहुत कम है।
क्योंकि एस्केप रूट दे रहा है ये।
एक एस्केप रूट तो हम मानते हैं, हम भी करते हैं, दो घंटा हम नेटफ्लिक्स देखते हैं या और कुछ देखते हैं, सिनेमा हॉल में जाते हैं, एस्केपिज्म में तो उस तरह के हो सकता है, पर एक वर्चुअल रियलिटी इस दुनिया से भाग के हम और कहीं जाएंगे, आप और हम मिलेंगे, जूम में मिल सकते हैं और भी किसी तरीके से मिल सकते हैं, फेसबुक में मिल सकते हैं, पर हम मिलेंगे एक Metaverse में। ये जो कल्पना है ये मुझे लगता है कि ज़करबर्ग के लिए काफ़ी अट्रैक्टिव हो सकता है, पर आम इंसान के लिए ख़ास तौर से जैसे भारतवर्ष के लोग हैं, सिर्फ सेलफोन के ज़रिए वो इस दुनिया से परिचित होते हैं, उनको एक Metaverse ऑल्टरनेट रियलिटी में जाके पैसा खर्चा करवाना, ये मत भूलिएगा, पैसा खर्चा नहीं करेंगे तो कोई रेवेन्यू नहीं होगा। और तो ये कैसे होगा?
जी।
मुझे लगता है कि ये वही मेटामॉर्फोसिस की दुनिया की एक डिसफंक्शनल दुनिया जहाँ पर एक आ, इंसान इंसान का रिश्ता छोड़ के इंसान एक अलग दुनिया में रिश्ता बनाने का कोशिश करेगा, गेमिंग दुनिया में रिश्ता बनाने का कोशिश करेगा, ये मुझे नहीं लगता होएगा। पर गेमर्स, गेम्स आजकल बच्चों में, यंग पीपल लोगों में बहुत चलता है। मैं नहीं समझता उस गेम को एक वर्चुअल रियलिटी बना के, Metaverse बना के उस पर ज़करबर्ग एक नया एम्पायर बना पाएगा। मुझे नहीं लगता ये सफल होना है। आप सही कह रहे हैं, एक इस वक्त इसको करके इस तरह से ठोक पीट के लोगों के सामने पेश करना, ये सिर्फ एक रीब्रांडिंग एक्सरसाइज है। सोच रहे हैं जितना कीचड़ उन पे उछा उछाला जा रहा है इस वक्त, कीचड़ नहीं सच्चाई में जो चीज़ें कही जा रही है उससे कैसे भागे ताकि एक नया इमेज मुझे लगता ही है इसका।
हम्म। नया इमेज बना सके। जी। हम्म। ये बात बिल्कुल सही दिखाई देती है प्रबीर कि जिस तरह से फेसबुक के इर्द गिर्द जो सवाल उठे हैं वे बहुत गंभीर सवाल हैं।
उसमें जो सवालों से बचने का रास्ता जिस तरह से खोजा जा रहा है, कितना निकल पाएगा। लेकिन मुझे लगता है कि व्हिसल ब्लोअर ने जो सवाल उठाए हैं वे बहुत अहम हैं और लंबे समय तक अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में और हमारे आपके जीवन में रहने वाले हैं। इन सवालों के जवाब से फेसबुक बच नहीं सकता और हमें और आपको और तमाम दर्शकों को इस पर अपनी पैनी नज़र बनाए रखनी होगी, क्योंकि हमें और आपको केंद्रित करके ही पूरा का पूरा कारोबार फेसबुक ने जुटाया है और जो नफरत का पूरा बाजार उसके पीछे चल रहा है वह निश्चित तौर पे विश्व शांति के लिए एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा ही करता है। शुक्रिया। आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए padtal duniya bhar ki और हम बनाए रखेंगे आपको अपडेट कि किस तरह से देखना समझना जरूरी है अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को। शुक्रिया।